durg विधानसभा से आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी संजीत विश्वकर्मा ने अपने चुनाव प्रचार के तहत उतई क्षेत्र में सघन जनसंपर्क किया। इस दौरान उन्होंने मतदाताओं की समस्याओं को ध्यान से सुनकर उनके निराकरण का आश्वासन दिया। इस दौरान संजीत विश्वकर्मा ने कहा कि durg विधानसभा की जनता ने दोनों राष्ट्रीय पार्टियों के विधायकों का कार्यकाल देखा है और उन्हें निराशा ही हाथ लगी है, इसलिए इस क्षेत्र की जनता बदलाव चाहती है और उन्हें मतदाताओं का आशीर्वाद व समर्थन मिल रहा है। वे मतदाताओं की उम्मीदों पर खरा उतरेंगे।
देखिए, जनता के बीच जैसा कि आज उतई में आज हम लोग जनसंपर्क कर रहे हैं, तो आज लोगों ने बहुत ही सहज और बहुत ही खुशी से आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी के रूप में मुझे स्वीकार किया और सभी ने इस बात का आश्वासन दिया कि इस बार हम तीसरे विकल्प को ही मौका देंगे और आम आदमी पार्टी को durg ग्रामीण विधानसभा में काम करने के लिए चुनकर लाएंगे। तो आपको बताना मैं ये चाहता हूँ कि आज तक लोगों ने विधायक गाड़ियों पर बैठकर ऐसे हाथ हिलाने वाले देखे थे। इस बार हर एक प्रत्याशी को, चाहे वो कांग्रेस के हो, भाजपा को हो, चाहे किसी भी पार्टी के हो, सभी को ज़मीन पर उतारने की भी मेरी जवाबदारी है। लोग पैदल जाएंगे, लोगों से मिलेंगे, तब हमको भी समझ में आएगा कि हाँ, इस बार वही थोड़ी मेहनत हो रही है उनकी। मेहनत भी हम करवाएंगे उनसे। और इस बार जनता ने ये मन भी बना लिया है कि आम आदमी पार्टी को चुनकर ग्रामीण विधानसभा में काम करने वाले प्रत्याशी को मौका देंगे। तो पुनः एक बार durg ग्रामीण विधानसभा के सभी लोगों से, chattisgarh के सभी लोगों से अपील करता हूं मैं कि इस बार आप एक मौका आम आदमी पार्टी को देने का प्रयास करें, बेहतरीन विकल्प चुनें। आपसे अपील है कि आने वाले सत्रह तारीख को मतदान करने जरूर जाएं और एक अवसर आपके क्षेत्र में ईमानदार पार्टी को आने का भी जरूर। देखिए, durg ग्रामीण विधानसभा में जो सबसे बड़ी समस्या रही है एक शराब की, इस बार durg ग्रामीण विधानसभा से पूर्ण रूप से सारे शराब के ठेके हटा दिए जाएंगे। इस बात की गारंटी और गारंटी पत्र हमने क्षेत्र में जारी कर दी है। सभी महिलाओं को durg ग्रामीण विधानसभा के सभी क्षेत्र से एक एक गांव से तीस तीस महिलाओं का समूह बनाकर जो शराबबंदी हम कर रहे हैं, नशे की जो व्यापार को बंद करने की बात कर रहे हैं, इसकी निगरानी रखने की जवाबदारी भी उस गांव के महिलाओं को दी गई है, जहां पे तीस तीस महिलाओं का समूह पंद्रह हजार रुपये प्रति मन, प्रति माह सम्मान राशि प्राप्त कर गांव की सुरक्षा भी करेंगे और गांव की देखभाल भी करेंगे और नशा मुक्ति से भी आज़ादी दिलाएंगे। durg ग्रामीण इस बार नशा मुक्त होगा, जिसके लिए सारी महिलाएं इस बार तैयार हैं। durg ग्रामीण में सभी महिलाओं ने मन बना लिया है कि इस बार आम आदमी पार्टी को अवसर मिलेगा durg ग्रामीण में और पूर्ण रूप से नशे का कारोबार durg ग्रामीण से बंद होगा।